इस्टाग्राम पर कोई भी स्टोरी को पोस्ट कर रहे हैं तो उस पर फिल्टर का आइकन या हमको फिल्टर नहीं दिखाए देरा उसे प्रोडम को केसे सोल कर सकते ही हलो दोस्तों आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि इस्टाग्राम पर फिल्टर का आइकन या हमको फिल्टर कहीं नहीं दिखाए देरा वो अपने मोबाइल में उसको कैसे सही कर सकते ही जानेंगे पूरी वीडियो डीटेल के साथ में, तो दोस्तों आप इसी वीडियो को सरू से लेके end तक देख लेना, मैं आपको step by step समझाऊंगा, तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा, तो चलिए दोस्तों वीडियो को start करते ही, तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सास्केम दो सास्काइब कर देना और आपको पास्बलेंड गंटी दिखाए देरी उसको भी ओल पर प्रेस कर देना उसके विद्गैस आप अपने मोबाईल में सबसेबल इंटरनेट को चेक कर ल तो गैस आप अपने मोबाईल में इंटरनेट को चेक कर लेना है जैसे दोस्तों अपने मोबाईल में इंटरनेट को चेक करके उसके विद्गैस आप अपने मोबाईल में प्ले इस्टोर को ओपन कर लेना दोस्तों आपके मोबाईल में इस परकार के एपलिकेशन दिखाए देरी उसको आपको ओपन कर लेना उसका बद गयस आपका अपन सर्च बार पर कली करके इस्टाग्राम को सर्च करके यहां से इस्टाग्राम एप्लिकेशन को अपडेट कर लेना जैसे अपने मोबाल में instagram application को update कर लोगे तो instagram में new feature आएंगे तो आपको सबसेपोले देखने को मिल जाएगा दोस्तों कई बातों अपने mobile में instagram को update नहीं करते हैं तो instagram में new feature आता है तो हमको नहीं मिलता तो अपने mobile में किसी भी प्रकार की bug आ जाती हैं तो guys आप सबसे फिले Instagram को अपडेट का लेना उसके बद guys आप अपने mobile की setting को open करके आपका अपर search करना apps उस पर आपको click करना जैसे दोस्तों उस पर click करके अपने mobile में सारी application open हो जाएगी उसके बद guys आपका अपर application को डून कर आपका अपर Instagram को open का लेना जैसे दोस्तों आपका अपर दिक्का लेना मैं अपने mobile में Instagram को open का लेना मेरे फास फिल्टर का आइकन दिखाए देरा तो अपने मोबल में फिल्टर वापिस आ चुका है तो गैस आपके भी मोबल में फिल्टर नहीं आ रहा तो इस परकार ला सकती है तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूसफूल लेगी आपका बहुत बहुत धन्यवाद